उपर वाले की बनाई इस दुनिया में जो भी इंसान आता है वो अपने कर्मों से आस्मान की बुलंदियों को छूकर आस्मान से भी उंचा होना चाहता है मगर वो ऐसा कभी नहीं कर पाता क्योंकि जिसने इंसान और इस दुनिया को बनाया है वही है आस्मान से उंचा नागेंग्रहाराय त्रिलोचनाय भसमांगरागाय महिश्वराय मित्याय शुस्थाय दिगंबराय अस्मैन काराय नमस्षिवाय कर दो झाल, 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 झाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ लुआ एंगाना वजएर्ण लुटावे निया हम झाईखाना निया रिए लुटावे निया देन। गजळ चलब खरुए न करें आ गुम्ड़कर देधि राज लाज लाज जाजयु कर लाजर था कर लाजर्गा प्रुशंग कर लाजर्ग लाजर्ग जात लाजर्ग चाहत देड में राम जए लाजर्गं कर दो चौक कर तो सुंद्ड़ कर दो दो सबस्टर जसे का पराइब ऑड़ा हूओ जो पराइब दोर्मडरे法र जना बज़क्र जा फड़ा हूओ और मुझ कर दोर नोर्मडरे दोफ। कर दो पराइब टोर नह今त जब पर ताहओ जढ़ा ए हुआ है किंग साहब, मैं हमेशा से देख रहा हूँ, आप नाश्टे से पहले पाँच गोलियां नागराज के पुतले पर दाग देते हैं, और छटी गोली के साथ पिस्टॉल रख देते हैं, ऐसा क्यों? इस जटी गोली में हमारी जिन्दगी का इतिहास छुपा हुआ है, मेरी जिन्दगी को इसकी तलाश है, और इसकी मात मेरी जिन्दगी का मकसद, ये मकसद उसी दिन पूरा होगा, जिस दिन पिस्टॉल में पड़ी जटी गोली, इस कमीने के सीने के बाहर होगी, नागराज के सीने में गोली दफन करने का खौब लेकर जीने वाले सिर्फ खौबों में जीते हैं खौबों में और गिरते हैं मेरे पैरों में किंग का अंजाम भी वही होगा क्योंकि नागराज है मेरा नाम नागराज साप का डसा बच सकता है लेकिन नागराज का नहीं हाँ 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 है अलो मैं केके बोल रहा हूं केके वो माल की गाड़ी आ चुकी है वेरी गॉड वेरी गॉड हाँ मैं मैं इन लोगों को भेज दीता हूं तुम माल गोडाउन नंबर सत्रा में पहुंचा दो ठीक है अगर जान प्यारी है तो सब के सब गाड़ी से बाहर आ जाओ वरना गाड़ी के साथ भून डालेंगे अगर यह तो सब किनके आदम है तुम सब उदर जमीन पर आखें बंद करके उल्टे लेट जाओ उस वक तक जब तक हमारी गाड़ी की आवाजे तुमारे कानों से दूर नहीं हो जाती है और अगर किसी ने देखने की हिम्मत की तो वो यह दुनिया देखने के काबिल नहीं रहेगा कमान पास चाल लेट्स गो कमान किंग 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 सलाई ये किंग हर वक्त हमें मात दे रहा है क्या तुम लोगों के हाथ इतने कमजर हो गए कि किंग के आदमियों के साथ मुकाबला नहीं कर सकते खून की नदिया बहा दो लेकिन किसी भी केमत पर मुझे वो माल वापत चाहिए 24 घंटे के अंदर जिन लोगों से मैं एडवास ले चुका हूँ ने मैं क्या जवाब दूगा फिर हमें जवाब चाहिए नागाद खामुशी नहीं इस दंदे में आज तक हमारे साथ किसी ने चीटिंग नहीं की यह चीटिंग नहीं है हसन भाई असल बात यह है कि यह माल किसी ने लूट लिया किसने हैं माल हमने लूटा है पाल कौन हो तुम किंग तुम्हारे साथ हमारी कोई दुश्मनी नहीं फिर माल लूटने का मतलब मतलब है नागराज की मात माल के बदले वो मुझे जिन्दा चाहिए बोलो है साथा मन्जूर तुम लोग खामोश क्यों हो खामोश यह लोग है मैं नहीं मुझे साथा मन्जूर है तो सुनो कल दोपेर दो बजे मरा इलन आ जाना वहां इन लोगों का काम भी हो जाएगा और हमारा भी याद रखना कल दोपेर दो बजे मड आईलेंड लेकिन ना दो फिकर मत करो हसन भाई कल तुम्हे तुम्हारा माल मिल जाएगा ठीक है बाकी रहा किंग तो कल मड आईलेंड पर उसकी जिंदगी और मौत का फैसला भी हो जाएगा तुम्हा अगराज के इलावा कोई आगे नहीं बढ़ेगा उन पथरों के पास मेरा आद में सुटके रख देगा और नागराज को उठा लेगा खबरदार को अपने जगा से इला तो गिरफटार कर लेजब आए कौन हसरा है तुम्हारे इस हाल पर है वही जिसके हाल पर रोने के लिए गली के कुट्ते भी नहीं होंगे ये तुम नहीं मेरी होशी आ रही है और तुम्हारी बेवकूफी के कारण तुम्हें मिली हार के जखम बोल रहे है अपने ही आदमियों को पुलिस बना कर तुमने ये बाजी तो मार ली लेकिन नागराज हमारा नाम भी किंग है ज़रा वो बैग भी खोल कर देख लेना तुम्हारी हार पर पहनाने के लिए हमने भी हारी भेजियें मगर जूतों के क्या बक्ते हो एक बात याद रखना नागराज किंग से जीतना तुम्हारे बस की बात नहीं अब वजूतों के हार तुम खुद भी पहनो और अपने साथियों को भी पहनाओ कि अगराज हमारे धंदे में जब तक विश्वास जिन्दा है तब तक आदमी भी जिन्दा है विश्वास खतम और आदमी अलाओ यस सर्म सेंटर रोटल स्रीनेगर राइट सर्म गिमी रूम नम्मो थीनाट थी मिस सो नम सर्वास सब्स रूम में नहीं है इस सोके रूम में नहीं है किदर गई होगी जया इस पेड़ पर ये ढे सारे आईने क्यों लगे है ये आईने नहीं प्रेमियों की प्रेमिलन की दास्ताने है प्रेमिलन की दास्ताने है ये पेड़ तो सारे शहर में मशूर है सौ साल पहले इसी पेड के नीचे दो प्रेमी मिला करते थे जो जनम-जनम साद जी मरनी की कसमे खाया करते थे अच्छा? हाँ! और कहते हैं कि उस प्रेम दिवानी प्रेमिका ने जिस दिन अपने हाथों से इस पेड पर आएनन लगाया उसी दिन उसस का प्रेमी मिला था और फिर वो दोनों मिलते ही रहे मिलते रहे हाँ पिंकी, ना जाने कितने चाहने वाले आज भी इस पेड़ पर आएने लगा कर जाते हैं वो क्यो? अरे इस पेड़ पर आएने लगा कर जो अपनी शकल देख लेता है ना उसे आज भी अपनी पसंद कर चाहने वाला मिल जाता है और तुम्हें भी तुम्हारा चाहने वाला मिल गए है जानेमन तुम तुम बामे से स्रीन Ghra तक मेरा पीछा कर रहे थे प्रेम राज यह देखो तुम्हारे प्रेम में हम यह आइना और चूडियां भी बंबई से साथ लेकर आये हैं इस आइने में अपनी शकल देखकर हमें मंग लो तो हमारी प्रेम कहाने का किस्सा भी पूरा हो जाएगा और हम दो प्रेमी इस प्रेम सागर में हमेशा हमेशा के लिए टूप जाएगे हम में आये हमेशा लिए चूप झाल रगे हमिएगो हमें आई में अपना आगीान याबेशा के ढान आई कर लेके में बंद Rugट्र Кव अपना याबेशा अिर भक वर अपनों हमेशा यह जो आइना रगजा उना प्रेमी जाईतीए हएएएएएएएएएएएएएमा वा ठुछिख ओके खनो लिएुख गएएएएएएएए निए आदे लेमा जए औरा लग्लाफ झाने हरे लेगाईएएएएएएए गराफ़ है प्राफ़ देया माराफ़ का जिक एच रह पा यरेजिया जबका फॉलत अचे पह वा इना N이리-ni-ni-ni-ni Nih-ni-ni-ni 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 Nih-ni-ni Stop it! Kha' i 키arse on! Choreo! NEH चोलुगा! भफ चाहर पाहरा गुछ भफ डरी अजय कर में पाहरा जारा गुछ हाँ हुआ रख रख वाँ हाँ घग जप पह सुछ हाँ जग जग चाहरा जग वप पुछ हाँ तुछ हाँ हाँ लोग पाहरा इब एक अब वड़ हाँ भ Elec झाल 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 आपका बहुत बहुत शुक्री आपका बहुत बहुत शुक्री नहितू जीत कमाल है सब लोग साथ जा रहे हैं और कोई किसी से बात ही नहीं कर रहा हुआ क्या बात करूं यही क्या आपका नाम पता ठीका ना जी मेरा नाम विक्रांत है वैसे प्यार से मुझे सब विक्की कहके पुकारते हैं मैं दिल्ली में रहता हूं और आप मेरा नाम सोनम है प्यार से सब मुझे पिंकी कहते हैं मैं बंबई में रहती हूं यहां का ठारी है सेंटोर होटल रूम नामबर 303 मैंने सिर्फ जगा पूछी थी ट्रैवर पहरा संटोर होटल चलो थैंक यू कमाल है कुछ बोला भी नहीं ऐसी ही चला गया ना बोला तो ना सही कौन सा तेरी जीनी का सहरा चला गया अब चल भी यार बहुत सुर की भूख लगी है चल क्या बात है आखो में नी नहीं या दिल तुम्हारे बस में नहीं कहां खो गई हो जया लड़का कमाल का था न लगता है बहुत शरीफ होगा लड़के और वो भी शरीफ अरे छोड पिंकी छोड ये तो लड़की को पटानी की उनकी चाल होती है चाल पहली मुलाकात में शरीफ और दूसरी मुलाकात में शुरू लगता है हो गए शुरू क्या बात करी हो तुम वो भला क्यों फोन करेगा अंकल का फोन होगा बंबे से हलो नीन नहीं आरी न कौन हो तुम तुम्हारी नीन चुराने वाला विक्की विक्की का फोन है देख ली शराफत आगे आगे सुनिये कहता है क्या इस तरह इतनी रात को फोन करने का मतलब रात कहा जाने मन आच की चांदी में तो हमारी दुनिया में पहली सुभा का जनम हुआ है और साथ-साथ हमारे पहले पहले प्यार का भी सब्सक्ट मैं फोन रख रहे हूं तुम फोन नहीं रख सकती पिंकी क्योंकि तुम्हारी आवाज में भी वही दर्द है जो मेरे सीने में है और जब तक तुम मिलने का वादा नहीं करोगी माई फोन नहीं रखूँगा कोई जबरदस्ती है क्या? जबरदस्ती नहीं जाने मन, महबबत है महबबत और महपत में कोई जबर्दस्ती नहीं होती कमाल है, कहता है जब तक मिलने का बादा नहीं करोगी, पोन नहीं रखूँगा बहुत शरीफ लग रहा था ना, उतर गया ना शराफत का पोस्टर अरे, ये आज कल के लड़के होते ही ऐसे हैं, जहां आची सुरत देखी, वहीं प्यार करना टक शुरू, देख फोन रख दिया होगा, देख हलो, क्या फैसला किया, डार्लिंग, ये तो हाथ में ली बठा है, अरे छोड़ पिंकी, चल हन्मान चली सा पढ़के सो जाते हैं, वरना ख्वाब में भी यही आएगा, बेशरम, चल चल सोजा, मैं लाइट आफ करती हूँ, सोजा प्रूश बढ़, मैं नहीं हमें लोगी तो है, आएगादा ग्वावाब में नहीं है, आएगा स्वाइएवाब पिंकी, चना अर्णा तो है, अचली तो है। जब तक तुम मिलने का वादा नहीं करोगी, माई फोन नहीं रखूँगा तुम्हारी आवाज में भी वही दर्द है, जो मेरे सीने में है अगर यकीन नहीं आता, तो आज 11 बजे सोन मरगा कर देख लेना जब तक तुम मुझे मिलने नहीं आओगी, मैं तुम्हें पुकारता रहूँ वाजाना सुन आई बहार दिन की पुकार, रह तक रहा हूँ मैं जिसकी आएगी नहीं वो सामने जब तक आवाज देता रहूँगा एक भी सास हो सीने में जब तक आवाज देता रहूँगा ओ जानाओ, मेरी सोनाओ, ओ जानाओ, मेरी सोनाओ सुन आई बहार दिन की पुकार, रह तक रहा हूँ मैं जिसकी आएगी नहीं वो सामने जब तक आवाज देता रहूँगा एक भी सास हो सीने में जब तक आवाज देता रहूँगा ओ जानाओ, मेरी सोनाओ, ओ जानाओ, मेरी सोनाओ मेरी सोने बेदा एक वे जब तक आवाज देता रहा बेदानाओ माना के फुलों में है अंग तेरा हसी नजरों में है रंग तेरा कलियों का करना क्या फुलों पे मरना क्या मुझको तो प्यारा संग तेरा माना के फुलों में है अंग तेरा हसी नजरों में है रंग तेरा कलियों का करना क्या फुलों पे मरना क्या मुझको तो प्यारा संग तेरा सुन आई बहा दिन की बुकार रहा तक रहा हूँ मैं जिसके आए की नावो सामने जब तक आवाज देता रहूँगा एक भे सास हो सीने में जब तक आवाज देता रहूँगा ओ जानम मेरे सामने ओ जानम मेरे सामने इतना सरह तेरी आहों में इच चली आई तेरी राओं में और आसा रुप जाता मुझको जब तरपाता खुद ही आजाते तेरी बाओं में इतना सरह तेरी आहों में इच चली आई तेरी राओं में खोड़ा सा रुप जाता मुझको जब तरपाता खुद ही आजाते तेरी बाओं में ओ जानम तेरी सानम ओ जानम तेरी सानम अनम अजाता मुझक जब तरपाता मुझकर जाता खुद बिढरा खुद ही तुछ में जो ठाके वो दिल मेरा है तुछ में जो ठाके वो दिल मेरा है तुछ में जो ठाके वो दिल मेरा है ऐसे दिल मिल चल लोग ना कहता है मैं जो ठाके वो ठाके वो ठाके वो दिल मेरा है एक तुझे के बनेगे हलो हलो अंकल मैं स्वीनगर से पिंकी बोल रही हूँ पिंकी कैसी हो तुम मैं बिल्कुल ठीक हूँ अंकल क्यों भाई वही बसने का इरादा कर लिया क्या पंद्रो दिन का बोल कर गई थी आज एक महीना हो रहा है यहां का मौसम ही इतना अचा है के बस दिल लग गया मौसम से दिल लगा है ना ओ कमान अंकल बेटे जल्दी आओ तुम्हारे बगएर घर काटने को दोड़ता है आप फिकर मत करिये मैं कली वापस आ जाओंगी ओके आंकल ओके ऐसा लग रहा जैसे कुछ सपना देखा था आखे खुली और कुछ भी न था नहीं पीके अकीकत के प्यार को सपना मत कहो इतनी जल्दी इतने करीब आकर इतने दूर हो जाएंगे यह तो सोचा भी न था एक आद दिन के लिए और रुख जाओ ना पिंकी अंकल से बात कर लिए जाना तो पड़े गई इतना प्यार करती हो अपने अंकल को कि प्यार करने वाले को छोड कर जा रही हो विकी तुमारा हक मेरे दिल पर है लेकिन अंकल का हक मेरी सिंदगी पर इतना चाहती हो अपने अंकल को हाँ बहुत चाहती हो वह मेरे सगय अंकल नहीं है फिर भी वो मुझे अपनी जान से ज़ादा प्यार करते है मेरे डाड़ी उनक्या काम क्या करते थे एक कार आक्सलिंट में मेरे मम्मी और डाड़ी के मर जाने के बाद उन्होंने मुझे पाला पोसा बढ़ा किया अब आपका प्यार दिया इसका मतलब तुम्हारे अंकल उन लोगों में से है जो कुछ ना होते हुए भी सब कुछ होते है हाँ विकी बहुत अच्छे है मेरे अंकल तुम जब मिलोगे न तो तुम भी हमेशा याद रुखोगे अरे आप तो ज़रूर मिलना पड़ेगा अपने इस प्यार को शादी के बंदह में बादने की पर्मीशन लेने के लिए इस बंदे को दिली से बंबई उड़ना ही पड़ेगा ओ किती गर्मी है याँ चलो जाए मैं तो मैं छोड़ देती हूँ थाइंक्यू बेंटी रप्तिं गाड़े से चलोड़े बादी के लिए बादी कोना तुम लोग चुपचा बैठी रहो वर्ना खुपड़ी उड़ जाएगे टाइवर जहां हम चाहेंगे गाड़ी वह ही जाएगी वरना तुम्हारी मात की घंड़े बच जाएगे कमान मूब हलाव नाग राज है तुम सिर्फ थे का खाब लेकर पैदा हुए हो और सिर्फ खाब लेकर मरोगे और तुम भी मुझे मारने का खाब देखते देखते मर जाओगे कींग केंग को उची आवास पसंद नहीं यह नागराज, है, बुची आवाज पसंद नहीं तो ले, यह नीची आवाज सुन, इसे सुनकर तेरा बोलने का अंदाजी बदल जाएगा, सुन अंकल, यह लग कौन है अंकल? यह दाने मुझे क्यों पकार लगा है अंकल? क्यों पकार लगा है? धवराओ मत बेटी, यह तुम्हारे साय को भी चोट नहीं पहुंचा सकते, क्यों? हो गई नावाज नीची? मुझे मालूम था नागराज, के तुम में ऐसी गटिया अरकत करोगे, लेकिन तुम भूल गए, के तुम्हारी टक्कर किसी और से नहीं, किंग से हुई है, ए किंग मैं तुम्हारी, तुम मेरा कुछ नहीं बिगार सकते, ये लो, अब एक आवाज तुम भी सुनो, डैडी, ये लो, मुझे माटा लेगे, मुझे बचालो, मुझे बचालो डैडी, तुम कहां से बोल रहे हो बेटी, मात के पंजे से, अब बलो, तुम छुडाना चाहते हो इ तुम भी अकेले आओगे, और हम भी अकेले आएंगे, तुम अपना सपोला ले जाना, और हमारी बेटी दे जाना, और सुनो, अकेले ही आना, अपने साथ, अपने बिल्लों को मत लाना, ठीक, 11 बचे नहीं ना, अगराज, ना तो तुम वहां से हिलोगे, ना मैं यहां से हिलोंगा, अद्ला बदली सिर्फ, प्रेम और पिंकी की होगी, तुम्हारा बेटा यहां से चलेगा, और हमारी पिंकी वहां से चलेगी आओ बिखाओ, चलेगा आओ, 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 अब मेरी ताली पर, तुम्हारी मौत के फरिष्टे बार आएंगे। नागराज, आज तेरी जिन्दगी का आखरी दिन है। इस पिस्ताल की छटी गोली, तेरे सीने के आरफार होगी। और तू इसी कबरस्तान में दफन हो जाएगा। नागराज का सीना इतना कमजोर नहीं किंग जो तुम्हारे गोली का निशाना बने। मुझे मालूम ता तुम इस तरह की घटिया हरकते करोगे। लेकिन नागराज ने भी कच्ची गोलिया नहीं खेली है। ये रिमोट कंट्रोल है। इसके छोटे से बटन से फटने वाला छोटा सा बम तुम्हारी प्यारी प्यारी गुडिया के छोटे से पर्स में है। ये, नहीं, नहीं, हाथ महीं लगा ना पर्स को, बटन दबा दूँगा। मिस्टर किंग, अपने इन पिल्लों से कहो के दूर हट जा हम से, जल्दी। क्या करना था बुम्हाद क्यू पूरी दियौर में पूर भाड़ खोने के ख़बरें नहीं हमारी वर्दियूंपर कलंच शप रहे हैं अखबारों की हेडलाइंस हमारे डिपार्ट्मेन को बदढनाम कर रहे हैं लेकिन सेर्फ हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कोशिश, पुलिस की डिक्सिनरी में कोशिश दाम की कोई चीज नहीं, कोशिश वही कहलाती है जो कामयाब होती है, जवाब दो, आखिर कब तक, कब तक इस तरह कानून तूटते रहेंगे, मगर सर, लगता है इस शहर को सम्हालना तुम लोगों के बस के बाहर की बात है, अब और इसी ही आग का नाम है इंस्पेक्टर मलिक, जो आज कल दिल्ली के मुझरमों के लिए कानून की दहकती आग बना हुआ है, उसका रेकार्ड है, तुसने आज तक किसी भी मुझरम की कलाई में अपने हाथ से हतकड़ी नहीं पहनाई, बलकि मुझरमों ने घबराकर अपने आपको कानून के हवाले कर दोगा, और उन तमाम लोगों के नाम और पते बतला दो, जो तुम्हारे साथ प्रेमचंद के लिए काम करते हैं, आपको कोई गलत फैमी होई इंस्पेक्टर साथ, मैं तो प्रेमचंद को जानता तक नहीं, और फिर भी, अगर आपके पा एक बात गौर से सुन लोगा, हमने अपने हाथों से आज तक कभी किसी मुझरिम को हथकली नहीं पहना, मगर हम उसे इतना मजबूर कर देते हैं, कि वो खुद बखुद अपने हाथों से हथकली पहन देते, आज रात 11 बजे, वो भी पुलिस टेशन में आकर तुम खुद अपने हाथों से यही हथकड़ी पहनोगी पागल है वो इंस्पेक्टर, और मैंने भी अगर उसका पागल पंद दूर ना किया, तो मेरा नाम प्रेम चंद कोचर नहीं खैर, उसको तुम्हें बाद में देख रूँगा, पहले तुम यह बताओ, कि आज रात जो माल उतरने वाला है, उसका बंद बाद सोच चुका है हलो, हुआ, गोगा साब हाई क्या, काउनों तुम, हम उनके नौकर बोल है, बीरू गोगा, तुम्हारा फोन, वहाँ से, हलो, कौन, गोगा, हम इस्पेक्टर मलिक बोल रहे है, तुमने जो प्रेम के माल के बारे में पता और समय बताया, उसमें कोई हेर फेर या रदो बदल तो नहीं है, कौन सा पता, कैसा पता, क्या मतलब है, गबराव नहीं, गोगा, हमे जो भी सवाल पूछें, उसका हाँ या ना में जवाब दो, अच्छा सुनू हो, यह सब उस इस्पेक्टर की चाल है, पेम साप, मैंने कुछ नहीं बताया, मैंने कुछ नहीं बताया, मुझे मत मारिये, अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूगा, तुम्हारी हाँ या हाँ वाल दुम्हारी कोई पुम्हारी हाँ! अब बचा लिजे ताव ताव मुझे बचा लिजे ताव याद है तुम हमने कहा था आज रात तक ग्यारा बजे तुम खुद पुल स्ट्शिशन में आकर अपने हाथों से हतकडी पेना होगी और ग्यारा बजने में अभी तीन मिनिट बाके है तब मुझे बजा लिए साफ मुझे बजा लिए साफ मुझे बजा लिए साफ तुम्हारे बचने का एक ही रास्ता है और वो है ये कि रुम्हारा बाके है अब 24 घंटे के अंदर तुम अपने तमाम साथियों के नाम और पते बताओगे वरना 24 घंटे बाद जब घड़ी में 11 घंटे बजेंगे तो तुम्हारी जिन्देगी की घड़ी तोट चुकी होगी बता दूगा मैं, मैं सब कुछ बता दूगा, सब कुछ बता दूगा प्रेम चंद कोचर, कानून के हाथ इतने लंबे होते हैं कि वो उची से उची दीवार को भांद सकते हैं मैं करता हूँ, इंस्पेक्टर, मेरा रास्ता छोड़ दो शेर अपने शिकार को छोड़ सकता है, वागर हम मुझ्रिम को कभी नहीं छोड़ते हैं तुम्हारे लिए सिर्फ यही एक रास्ता है अब जरा भी हरकत करने की कोशिश की तो दूसरी गोली तुम्हारे सीने के अंदर होगी ताहन लोईसे आपने दिली के छटी वे बद्बाश प्रेम चन और उसके गिरोग को पकड़कर अकलमंदी और बहादरी का सबूत दिया है डिपार्ट्मेंट को आप जैसे जांबाज आफसर पे फखर है हमने तो सिर्फ अपना फर्ज ने भाया है जो हमारा धर में सर सरकार ने आपके कंदों पर एक और जिमेंदाली डाली है आपने बंबई के खतरनाक मुझरिम के का नाम तो सुन होगा अच्छी तरह सुना है सर सरकार ने आपको डी सीवी बना कर किंग और उसके गिरों को खतम करने के लिए बंबई भीजने का फैस लगिया है ये रहे आपके ट्रांसफर आदर स्विफर अज विद बेट विश्यों आपके ट्रांसफर का अगया हूँ आपके ट्रांसफर से हाँ हाँ देखो भली मानस तुम्हारे इस तरह चलाने से या गुस्सा करने से ट्रांसफर तो रोखेगा नहीं इसलिए हम दोनों की बहलाई इसी में है कि तुम सामान बांदो और चले की तयारी करो बैड़ी क्या फिर से होगा ट्रांसफर वह बैडे तुम अले अच्छी वकषग का अगया? अब पालम से का उतरएगा? मेरे सर पे उतरेगा बैडे ने सांता क्रूज सांता क्रूज बॉम उय लव力 तो है संता क्रूज क्या अरे जब मुहबबत करनेवालों के दिल मिल जाते हैं तो आवास जुबास है कहां दिले से निकलती है मेरी जान पर इस तरह अचानक की फोन वो क्या है कि जिस दिखी में जो चीज़-ग होती है न वहीं हीट होती है जिस तरह तुम मुझे मिली अचानक ब्रमारी तिल में बसे यह चन्त फिर चलेइंगी जनक फिर मेरी केस्पट फिल्गें जैळकू और आज शाम की फ्लाइट से बंदा बंदह बॉम बर आए वह चनक ऑर शाम को कर दो कर दो कर दो करने के लिए को जगे ने मिले क्या अरे को रोको इसे अरे क्या रोकेगी दुलिया उसे जिसे प्यार हो गया कर्क कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्यारो के की दुम्या उसे जिसे प्यार हो गया इक रार हो गया प्यार का दीवाना अपन सर पे समार हो गया हमें प्यार हो गया, इतरार हो गया क्या रोके दी, क्या रोके दी दुनियां से जिस प्यार हो गया इतरार हो गया उठे निगाहे उठे ने जो, रुपती है राहे रुपती ने जो कुटे निगा है, कुटे ने दो, रुपे हिरा है, रुपे ने दो आता है तु मान दो, सर पे खयामत जुखने दो क्या रोकेगी, क्या रोकेगी, दुम्या उसे, जिसे प्यार हो गया, कि खरार हो गया हवा में इतना तम है कहा, फूल से भामरा जुदा करे हवा में इतना तम है कहा, फूल से भामरा जुदा करे आधी में हिम्मत है कहा, बदर्स पिछली जुदा करे क्या रोकेगी, क्या रोकेगी दुनिया उसे, जिसे प्यार हो गया, कि खरार हो गया कहा हम दाने ए बन्दू नहीं हो गया प्यार हे मसहब प्यार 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 करो क्या रोखेगी दुमिया से इस प्यार हो गया किरार हो गया अरे वा मलक साथ वा मैं तो आपको सिर्फ कानूं का हतियार हुस्ता था, तस्वीरिये बनाने वाल कलदार नहीं तस्वीरें बनाना हमारी बच्पन का शाउक है हमारी दिली खौ़एश ती कि हमारी कलाकारी बंबईda too दीखे आई यह आपको कुछ और देखाते हैं आइ मलक साथ बहुत शुक्रिए निटा King साहब कभी-कभी ऐसी तस्विरें बन जाती है जिसमें देखने वाले को अपना माजी अपनी टकदिर की जल्गया ना जराने लगती है जिसमें दोरता हुआ खुम चम जाता है और सांसे बेचैन हो जाती है किसके तस्विर है ये? श्रीनेगर के पेट्रोल पंप पर काम करने वाले एक मामूली आदमी की तस्वीर है जिसकी तखदीर ने एक दिन ऐसी करवट लिए कि आज ये आप ही की तरह बहुत बड़ा आप्मी वैसे आपका कर खयाल है इस तस्वीर के बारे में बहुत ही अनमोल और किमती तस्वीर है आगे चलें आएए ये ये तस्वीर यहां पर मैंने लगाई ये ये भी आपी की तरह एक जावास पुलिस आफिसर था दिनेश ठाकुर था इसका नाम हाथ में पिस्तौल सीने पर वर्दी और जबान पर कानून की किताब लिए बहुत उचलता था मगर एक दिन ऐसी गोलियां चली के बेचारा हमेशा के लिए खामोश हो गया अगर आपके सीने में भी ऐसा कोई खयाल उभरने लगे तो सिर्व इस तस्वीर को गवर से देख लीजेगा फिर फैसला कीजेगा क्योंके किंग से टक्राने वाले की जिंदगी का हर कदम बड़ा नाजुक होता है हमारा मकसद हल हो चुका है तुम पेट्रोल भरने वाले वही किशन हो जो आज किंग बने बैठे हो फैसला तो हम करी चुके हैं सुबूत हाथ लग जाने दुकिंग हम तुम्हें मिटाकर ही दम लेगे यह है जॉन कल रात यह सिंगापूर से बंबई पहली बार आ रहा है ब्राउन शुगर पोकीन चरस और गांजे की डिलिवरी लेने अगर यह पकड़ लिया गया तो किंग हमारे कानूने शेक अंजल से बच नहीं सकता ऐसा ही होगा सर किंग अब जौन के साथ जील की सलाहें गिनेगा अ फ्लाइट कितने हुज आ रही है कल रात दो बचे पार प्रेश प्रक्रेश व्हें है किस मत पीजिए अधितर दो रिख मह केल नहीं है झाल झाल, झाल, झाल क्या शार्ष्ट रिनष्ट बुड़ा है वाट इस ये ये सब क्या रोबा है Mr. John you are under arrest इन रष्टार कर लोसे आई दिले नादा दिल बर दिल बर जाना मन करा दिल बर दिल बर दिल बर जाना आ दिले नादा आ दिले नादा त gloss मत जाक जाए जो तिरे दुन्फों में तेरे शाव जर्द जा क्यों तेरी नदर शर्माई, क्यों तेरी नदर घबनाई बाद फिर दोट से चल कर तेरे लिए ही आई, या अपी ए दिले नादा, ए दिले नादा, ए दिले नादा तेरी नदर जाये, तेरी नदर जाये, तेरी नदर जाये मन पुरा दिल बर दिल बर, दिल बर जाया मन पुरा दिल बर दिल बर, दिल बर जाया मैं रक्स दिखाती जाओ, तुम जाम उठाती जाना मैं रक्स दिखाती जाओ, तुम जाम उठाती जाना दिल चे दिल तक राने का महाँ बना दे जाना यह वे तक राने का थिल बर जाना आ दिल बर दिल नला आ, तेरी नला आ, तो दिल नला आ, तेरी रसमत जाग जाए जो मिले जुल्फों में तेरी शौंब दर जाना मन पुरा दिल बर दिल बर दिल बर जाना आईए वेल किंग हम तुमारी मेमान नवासी से बहुत खुश हुआ वाय नुट बिजनस की बात करें किंग आहां क्यों नहीं आईए बैठिये थैंक्स ये रहा आपका माल एफ़ा दोन माइन चक का नमांगता हा रहा हाँ जरूर वाट इस देज वाल रभिष माथे पर लगाने के लिए चंदन भगवान के सामने जलने के लिए अगरभत्ती और शैतान के साय से बचने के लिए लवाने डीशीपी मलिक पू मलिक और किंग को भी कोई धोका नहीं दे सकता मुझ तक पहुंचने से पहले पहुंचने वाले की तस्वीर पहुंच जाती है ये देखो ये है जोब किंग को सबूत के साथ गिरफतार करने का खाब देखना बंद करो डी सी पी मलिक क्योंकि खाब कभी पूरे नहीं होते हैं बहतर यही होगा तुम मेरे रास्ते से अच जा वह जिस रास्ते पर चलना शुरू करते हैं उससे कभी पीछीं नहीं आठते हैं और यह भी याद रखना कि मलिक आज तक कभी किसी को अपने हाथों से हाथकड़ी नहीं पहना है हम ऐसा रास्ता बना देते हैं कि मुझरिम हमारे सामने आकर खुद बखुद अपने हाथों से हाथकड़ी पहनता है तुम्हारा अंचाम भी ही होगा ठेरो बहुत बड़ी बात करके जा रहे हो उसका जवाब सुनते जाओ आज तक इस जमीन ने ऐसा फॉला पैदा नहीं किया जिससे मेरे हाथों की हकड़ी बन सके बेस्ट अफ लग् अजी किसी मुझरिम पर निशाना कमजोर पड़ गया है क्या जो आज सुबा सुबा निशाने बाजी की प्रैक्टिस की जा रही है इतना गुस्सा कोई बहुत बड़ा मुझरिम धोका दे गया है क्या अनिता जिन्दगी में पहली बार हमारी आखों के सामने किसी मुझरिम ने कानून से आख में चुली खेलने की कोशिश किये अगर हम भी उस मुझरिम किंग को उसकी मकारी और चालबाजी की ऐसी सजा देंगे कि इसकी चालाओ की इन मुझरिम की तरह टूटकर बिकर जाएंगे बिकर जाएंगे नहीं डेडी नहीं गोनेगारों को खतम करने का आपका यह अंदाज मुझे बिलकुल पसंद नहीं जिस दिन मैं इंस्पेक्टर बनूगा न उस दिन देखिएगा एक-एक मुझरिम को ऐसे खतम करूँगा जैसे कोछ अलाक शिकारी किसी भेडिय को खतम करता हो लेकिन बेते कानुन के हाथस सुबूत की जञ्जीरों से जकरे होते हैं जब तक हमारे हाथ तो सुबूत नहीं लगते हैं हम मुझरिम को खत नहीं कर सकते हैं मगर आजकल तो मुझरिम इतने चालाख हो गया है कि कोई सबू छोड़ते ही नहीं, इनके साथ तो जैसे को तैसा वाला सलूक होना चाहिए, और इन्हें इट का जवाब पत्थर से दिना चाहिए। चलो उतरो सब, चलो, कोने कोने की तलाशी लो, चलो जब्दी करो, कोई भागने ना पाए, चलो जब्दी किंग साब, अखबारों में आपके बारे में जो गलत अफ़ाए छप रही हैं, क्या वो सही है? आपके आफिस में पढ़ने वाली रेट्स और आपके बारे में जो अफ़ाए फैली है, इस बारे मुझे कुछ कहेंगे आप? डी-सी-पी मलिक, आएए आए जनरव, कहिए क्या तकलीफ हुई आपके? मेरे आफिस, मेरे गोदाम, मेरे बिजनस के जगाओं पर कानुनी कारवाई करने का मतलब, कौन से समूत पर आपने ये सब किया है? शक, शक की बुनियाद पर पुलिस किसी के भी घर और ऑफिस की तलाशी ले सकती है किंग का आफिस और घर? किसी कभी ऑफिस और घर नहीं होता डी-सी मलिक, जानते हो इसका अंजाम क्या होगा? पुलिस स्टेशन में एक पुलिस ऑफिसर के साथ इस तरह बातें करने का अंजाम आप अच्छी तरह से जानते हैं अंजाम की परवा ना ही मैंने कभी की, ना ही कभी करूंगा एक बात अच्छी तरह से सुन लो, किंग से टकरानी की कोशिश जिसने भी की, वो हमेशा के लिए चूर चूर हो गया हम जिस से टकराते हैं उसे एक बात शरूर बता देते हैं, चाहे वो चटांगी क्यों ना हो, और वो है हमारी उसूल हमने आज तक किसी की धम की नहीं सही, अगर किसी ने कोशिश की, तो हमाला ऐसे पैदा कर देते हैं कि मुझरिम खुद बाखुद अपने हाथों से हथकली पहल लेता है तो हमारा उसूल भी सुन लिजे मलिक साथ, जिस पुलिस आफिसर ने सर पर कफन बांग कर हमें गिरफतार करने कोशिश की, हमने उसी कफन को उसके तन का कफन बना दिया इसका फैसला आने वाला वक्त करेगा हमें उस वक्त का इंतजार रहेगा हा, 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 फस गया किंग, मलिक की जाल में अब इन दोनों की दिश्मनी का फाइदा मैं उठाऊंगा, मैं मलिक साथ, आपने तो शेहर में आते ही चुर्म का जीना मुश्किल कर दिया है अब आप ये बताए कि आपका अगला कदम क्या है उस चालाक मुझरम की ग्रिफतारे, जो कानून की आँखों में धूल जोंक कर, शराफत की चादरोडे समाज में खूंगा हमें यखीन है सकता जी, इस वक्त भी वो ज़रूर हमारा इंटर्वू देख रहा हो मतलब आप उसे जानती हैं अच्छी तरह से, लेकिन दुनिया उसे एक शरीक शहरी समझते हैं सुबूत ना होने की वज़े से वो आज तक कानून की गिरफत से बचाते हैं लेकिन हम उसे बहुत जल्द सुबूत के साथ मुझरिम और देश्टरोई साबिक पर हो उसकी ग्रफदारी हमारी सबसे बचाते हैं रख मोड़ते ही मुपते हें लेकिन भ humanos पतिल्द से इमारी से तक कर अभ्रव से हैं बाइब मितना ना ही抹ाओ उसकी बच्पति हो लेकिन कानली जल्द से बहुत मिज़ते हैं ज्यकिन पत्रैक वँपते हैं लेकिन ही सुपते हैं लेकिन हो कल दो झाल किंग कौन किंग बंबई के अंडर वर्ल्ड का किंग देश्ट्रोही स्मकला इसको खत्म करने के लिए सरकार ने मुझे दिल्ली से बंबई भी देखा मा तक्दीर मुझे ही कौनसी परिक्षा ले रही है कौनसी परिक्षा ले रही है Ohh वू वो मेरे सुहाग के तुष्मन बंगए है और मेरा सुहाग उनके कर्मों का ये तुने मुझे कैसी मज़धार में भशा दिया है मा जिसे हर समय अपने सिंदूर के मिट जाने का और मंगल सुत्र के टूट जाने का डर लगा रहता है इस उलजन से तु ही पार उतार मा तु ही पार उतार तुम संबाल लेना शाहब आपसे कोई देवी मिल ले आईए चलो मैं आता हूँ थाहँ मिल आता हूँ तुम यहां किसलिए आई हूँ इसलिए कि कहीं तुम्हारे हाथ ऐसा जुर्म ना कर बैठें कि पश्चताब की आग तुम्हारी सजा बन जा है जिस आग में मैं जल रहा हूँ क्या उससे भी बड़ी आग है इस दुनिया में हाँ है मेरे पती की चिता की आग जिसे तुम जलाना चाते हो मैं तुम से भीग मागती हूं किशन मेरे सुहाग पर कभी आज ना आने देना तुम खामोश क्यों हो बोलते क्यों नहीं मुझे अफसोस है आनिता आज भी तुम इस किशन को ना समझ सकी जिसने तुम्हारी मुझकराग को अपनी जिन्दगी समझाओ क्या वो तुम्हारा सुहाग उजाड़ेगा किशन विश्वास रखो आनिता मेरे हातों तुम्हारे सुहाग की हत्या नहीं हमेशे रक्षा होगी रक्षा पापुजी आज आपके पोते ने आपकी तमन्ना और हमारी खायश पूरी खर दिये आज ये भी वर्दी पहन कर कानून का रखवाला बन गया है आप इसे आशिरवात दें ताकत दें ताकि ये वर्दी का बोज और इसकी सिम्मेदारियां इमानदारी से निवा सके भली मानुस माँ हम कहा करते थे न कि हमारा खांदानी खुन रंग लाएगा देखो विकी को आज ये भी खांदानी खुन में लंग गया है अनिता जिस दिन खानून के वफादार सिपाहियों के कारणामों की किताब लिखी जाएगी उस दिन सुनहरे हर्फों में हमारे खांदान का नाम सबसे उपड़ोगा मलिक खांदान अरे मा तुमारे आखों में आज़ू विकी जब जब जवान होकर आउलाद जिंदगी की कामियाब मंसिल पर पहुंचती है तो मा की आखों में खुशी के आज़ू आही जाते है मा कितना खुशनसीब है तेरा ये बेटा जैसे DCP मलिक जैसे इमानदार इजददार पिता का साया और तुम जैसे मा का अशिरवाद मिला और हम दोनों को ऐसी आउलाद जिसकी मा होने का अगर तुम्हें अभिमान है तो पाप होने का हमें कर्व है बेटे आज के बाद तुम भी वही करोगे जो हम करते आएं करनून के हिवासत और चुर्म का खत्म सर मिश्टरानी मेरे होते वे तुम हिंदुस्तान छड़ू कर नहीं भाग सकते मेरे पास तुमारी गिरफतारी का वारंट है यूर अंडार अरेस्ट लगता है वर्दी आज ही पहनी है देखा बच्चे तुमारे डिपार्टमेंट की हर लकडी की कुर्सी मेरे लोहे के टुकडों से दबी हुई है तुम तो क्या हिदुस्तान से बाहर जाने के लिए मुझे कोई रोक नहीं सकता देखो इंस्पेक्टर मशली समझ कर कई लोग मगरमच पर जाल फेक देते हैं लेकिन वो यह नहीं जानता है कि मगरमच किसी के जाल में फस्ता नहीं तुम्हारी इस पहली नादानी को हम आखरी समझ कर तुम्हें माफ कर देते हैं तातिया येस बॉस हमारे जाने के बाद इस बहादर इंस्पेक्टर की जूली इस कदर भर देना की ये जिन्दगी भर खाता रहें गुद्बाई इंस्पेक्टर और बैस इस बाद इस बाद करें जाने तैं ये के के मलीक तुमने रोणी को माड़ डाला रोनी के पाप का घड़ा इतना भर चुका था कि उससे फूटना ही था इससे पंद्रा बार पुलिस डिपार्टमेंट ने पकड़ा और ये पंद्रा बार कोट से छूट गया यहाँ तक कि एक वफदार पुलिस अफिसर का खून करके ये बड़ी असानी से छूट गया था मगर आज के बाद इस तरह का कोई भी गुनेगार मेरी कोट से नहीं छूट पाएगा क्या रोनी को माड़ा ला कौन है वो इस्पेक्टर मेरा नाम इंस्पेक्टर विकरांत मलिक है कोई भी अपनी जगा से नहीं लेगा वेब राज यूर अच्छा तो तुम ही वो इंस्पेक्टर हो जसने रोनी को अपनी गोली का निशाना पढ़ा है जिया और अगर आप भी मेरे साथ सीरी तरा पुलिस टेशन नहीं चले तो आपका अंजाम भी वही होगा किसका अंजाम क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा आज तक वो इंस्पेक्टर पैदा नहीं हुआ चुब प्रेम राज को पुलिस टेशन ले जाए अब पैदा हो गया है चुब चाप मेरे साथ पुलिस टेशन चलो वहर ना किसव थका ऋटेश कर फंब चुब पर घूँ पर येल चाप मेरेर लो चाराम कर वजन द nessा हो धित्यों कि कमुच कोновब दूर ्ज ज कर वे लूच क्या, नागराज का बेटा और कानून का कैदी? कौन सी वर्दी की इस्तरी इतनी खराब हो गई है? किसका खोन इतना जोश मार रहा है? किस ने पकड़ा है उसे? DCP मली के बेटे विकी ने विकी? मतलब बाप मेरे पीछे और बेटा मेरे बेटे के पीछे लगता है बाप बेटे को नागराज की ताकत का अंदाजा नहीं है अब उन्हें ये बताना पड़ेगा कि नागराज का राज इस शहर के हर पुलिस स्टेशन पे चलता है नमस्कार DCP सहब नमस्कार बड़ा अकबारों में तुम्हारा छोटा छोटा फोटू देखा इसलिए हमारा दिल भी बड़ा हो गया और हम तुमको मिलने आया कौन हो तुम मैं नागराज इस शहर के हर गली में मटके और जुए के अड़े पर मेरा ही राज चलता है है इसलिए तो लोग मुझको नागराज बोलते हैं नागराज किस लिए आयो तुम्हारे इंस्पेक्टर बेटे वीकी ने मेरे बेटे फ्रेमराज को पकड़ा है तो जा पकड़ा पकड़ी का काम तो इंस्पेक्टर लोग करता चाहे है पर छोड़ने का काम तो आप डीसीपी लोगी कर सकते हैं ना तो तुम अपने लडगे को छुडाने के लिए हुआ वगर देखो ाक चुडाने के लिए मैं पैसा वैसा नहीं लाया हूं क्योंकि पहले में पैसा नहीं चेताओ नियुन देता हूं बात मैं ठोड़ी सी धमकी देखो-डीC समझदार है और फिर अपनी अपनी संतान तो सबको प्यारी होती है आपको भी मेरे को भी बस मैं इतना ही बोलने को आया था क्योंकि आप मुझको बराबर पहचानता नहीं है ना बराबर पहचानता हो ना अग्राज इस शहर के नामी मुझरमों की फाइल में तुम्हारी भी एक तस्वीर है काम की बात करो तुम कहना कचाती है यही कि अभी ग्यारा बज़े है बारा बज़े तक मेरे बेटे को छोड़ देना नाग्राज तेरा बेटा किसी भी हालत में नहीं चूटेगा टीसीपी सहेब अगर आप जीत करके आकड़ा रहा ना तो यह नाग्राज तुम्हारे बेटे को डस लेगा टीसीपी मलीक याद रखना तुम्हारा यह थपड और हमारा यह बात नाग का काटा बच सकता है लेकिन नाग्राज का डसा बच नहीं सकता समझे नाग्राज हमारा नाम रंजीत मलिक है हमने तुम जैसे न जाने कितने ही नागों के सर अपने जूतों से कुचल कर उन्हें ऐसा सबक सिखाया है कि वह आज तक याद रखे हो इसलिए तुम भी याद रखना यह थपड़ हमारा थपड़ हाँ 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 है टी सीपी मलीक तेरे उस थपड़ का निशान तो मेरे गाल पर नहीं रहा है लेकिन उस बेज़ज़ती का हैसास मेरे खून के हर कत्रे में ताउड रहा है जब तक मैं तेरा खून बहा कर तुझे माउत की नीन नहीं सुलाओंगा तब तक मुझे चैन से नीन नहीं आईगा कि अले ओड़ी सीपी मलीक स्पीकिंग मलीक साब मलीक साब आज रात को दो बजे बेलोड पियर में किंग का पाच करोड का ब्राउन शुगर उतरने वाला है काड़ी नमबर है M.A.S. 777 कौन तुम कांसे बोले है पुलिस का दोस्त किंग का दुश्मन याद रखना रात को दो बजे पिलोड पियर में काड़ी नमबर M.A.S. 777 सब्सक्राइब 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 प्रूज प्रूज जो बागो यासे कर दिया ना उस डी सीपी मलिक को खतम तो अब तुम होगे नाग राज तुम्हारे भेज़े हुए भाड़े के टट्टूओं की गोलियों में इतना दम नहीं था जो मलिक के सीने तक पहुंच सके कि तुम हाँ हम एक बात साफ साफ सुन लो नाग राज अगर मलिक ने अस्पिताल में दम तोड़ दिया तो तुम्हारी जिन्दगी की सांसे भी तूट जाएंगे प्रार्थना करो अपनी जिन्दगी के लिए और डी सीपी मलिक के लिए भी अब दुश्मन के बचने का कोई चांस नहीं अच्छा तो आओ अंदर हमें और भी दुश्मनों को खतम करने का प्लान बनाना है आओ आगई ये लोग केके पता लगाओ कि कींग और मलिक की दुश्मनी दोस्ती में कैसे बदल गई क्यों बचाया उसने मलिक को हलो अरे कोई बोलता क्यों नहीं मैं तुम्हारी जिंदगी की भूले हुई किताब का एक अशर बोल रहा हूं किशन आनो तुमने तुमने फोन क्यों किया मैं हर्किस नहीं मैं नहीं आ सकती लेकिन मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा ठीक चार बजए होटल ब्लू डाइमंड रूम नमबर 909 मैंने तुमसे कह दिया मैं नहीं आओंगी मतलब नहीं आओंगी तुम्हें आना ही पड़ेगा और मैं जानता हूं तुम जरूर आओगी मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा ठीक चार बजए होटल ब्लू डाइमंड रूम नमबर 909 मैं तुम्हें नहीं पड़ेगा और मैं चानता हूं तुम जरूर आओगी कर्ण हो दो ए्रवक बाल डूम्हें कि माइखर थे जाएटाने एक घरे थे प्रयाने एपकारपी जाएट कर दो खोड़ कर दोड़ाने एक प्रयाने एक प्रेंगाने कि तोस एक Żुवाने एक्र्वों काम तीक से प्रिशिव एक फ्लीवित्विट्सर के दोड़ से देए लिए पुश्पी है. तो क्या हवारी पत्नी का रिष्टा अब मेरा और तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं परचायों का पीछा करने से कुछ नहीं मिलेगा मैं अब तुम्हारी वो अनिता नहीं हूँ मैं किसी और की पत्नी बन चुकी हूँ और मैंने ही चाता कि उस पत्नी की मांग से सिंदुर छिंजाए इसलिए मैंने तुम्हे यहां बुलाया है किसी तरह अपने पत्नी को इस बात के लिए राजी कर लो कि वो अपना ट्रांसफर किसी और शेहर में करवा ले क्यों इसलिए कि अपनी मांदैरी के वज़े से उसने कदम कदम पर मुझरिमों से दुष्मन ही मोल ले लिए है और मैं नहीं चाता कि उस पर गोली कोई और चलाए और नाम किसी का है किसी का क्यूं, गोली तो तुम ही चलाना चाते हो उन पर, तुम दुश्मन बन गए हो मेरे सुहाग के, तुम मेरे पती को खतम कर देना चाते हो बस अनिता, बस, किंग तूट सकता है, लेकिन किंग का दियोवा वचन नहीं तूट सकता बस अनिता, तुम्हारा इमान दग मगा रहा है, मुझे हासिल करने के लिए, किसी और दुश्मन का नाम लेकर तुम मेरे पती को खतम कर देना चाते हो अनिता ये जखम मुझ गोली का है जिस गोली का निशाना सा तुम्हारे पती का सीना किशिर हाँ अनिता जिसे मलिक ने पुलिस डिपार्टमेंट को एक मामूली सा हाथसा बताया वो एक जान लेवा हमला था उस पर अगर मैं वक्त पर न पहुंचता तो क्या मेरी विंती है तुमसे किसी भी तरह से तुम लोग इस शहर से कहीं और चले जाओ मैं हमेशा तुम्हें सिर्फ खुश देना चाहता हूँ मुझे माफ कर दो किशिर मैंने तुम्हें कितना घलत समझा कितना घलत घलत तो हमने समझा तुमें जो पतिवता पत्नी के रूप में छुपिनों इस पाप नागिम को नहीं पहचान सके नहीं भगवान के लिए ऐसा उस भगवान के लिए जिसके सामने पूजा की ठाली रखकर तुम्हें इस इंसान को अपना दूसरा भगवान मान कर रोजान आपने सौह के रक्षा करने का ढूंटिया करती थी उस भगवान के लिए यह तो किसी की हत्या कर सकता है यह अतरात मत्या ऐसा मत कहिए आप ही तो मेरे सब कुछ है तो फिर वो कौन है तुम मेरी पत्नी हो मैं तुम्हारा पती हूँ तो फिर वो तुम्हारा कौन है तुम उसकी कौन हो अगर तुमने मेरे हाथों से इस कड़े में मंगल सूत बनवा तो फिर उसके साथ कौन सर्ष तबाना है तुमने मेरे साथ अपना घरसन सार बसा तो फिर उस उस होटल में कमरा नंबर 909 में क्या खाए बोलो बोलो जाग दो बस करो रंजीत बस करो मुझसे अब और बर्दाश नहीं होगा मैं मर जाओंगी तुम जैसी औरतों का मर जाओंगी मुझे मौत पंजूर है रंजीत मगर पाप नहीं सहागन बनकर मरूंगी मैं लेकिन मरने से पहले मैं अपनी जिन्दीगी की वो टूठीवी कहानी सुनाओंगी वो कहानी जो मैंने तुम्हें हर पल बतानी चाहिए बगर तुम मेरे प्यार में ऐसे खोए ऐसे खोए कि जीते जी कभी मौका ही नहीं दिया लेकिन आज तो मरने की बात आ ही गई इसलिए तुम्हें सुनने ही पड़ेगी बरसो पहले की बात है हम कश्मीर के एक छोटे से गाउ में रहा करते थे बच्पन में ही किसमत ने माबब का प्यार चीन लिया शराबी मामा ने मुझे पाल कर बढ़ा तो किया लेकिन मेरे जवान होते ही उसी शराबी मामा ने शराब के मोल में मेरी जवानी का सौदा एक समयदार से करना चाहा मेरी इज़त को उसने रुप्यों में तॉलना चाहा इससे पहले की मुझ पर कोई दाग लगे मैं वहाँ से भाग निकली भगवान के लिए मुझे शेहर तक छोड़ दीजिए मैं आपका उपकार जिन्दी की भर नहीं बूलूगी अरे उसमें उपकार की क्या बात है आपको ज़रूर शेहर छोड़ते हैं आप जा कहोगे वाद छोड़ देते हैं आईए आईए बैठिये यूनोस तुम कहते थे न गाड़ी में पेट्रोल दलवाना है ले लो गाड़ी पेट्रोल पम्पे अरे अबदुल जी साब जी पेट्रोल लाल दे मैं घर जाकर आता हूँ जी साब्कर दोड़ी आता है यह तो अभी शुरुआत है करना तो अभी बहुत कुछ बाती है यह क्या कर रहे है चोलो मुझे गारी रखो बचा आओ देखे जिस गारी रखो देखे जिस गारी रखो छोलो मुझे जिएज़। युज़। बचार झाल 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 आपका बहुत बहुत छुक्री आप सुनिये आपको कहा जाना है आईए मैं आपको छोड़ देता हूं कहा छोड़ेंगे आप मुझे छोडने के लिए इस दुनिया में कोई जगा नहीं देखिये अगर आप बुरा न माने तो एक बात कहूं आपके लिए थोड़ी सी जगह है मेरे पास मेरा घर अगर आप मुझे पर विश्वास कर सकें तो उस आदमी की आँखों में मुझे सच्चाई नजर आई और और मैं उसके साथ चल पड़ी वो मुझे अपने घर पर लाया अपनी बहन से मिलाया उसका एहसान उसकी हमदर्दी और उसका अपनपन आहस्ता आहस्ता मुझे उसके खरीब लाता गया जिया प्यार मंगे जिया आसमा से उंचा हो तो तो प्यास लगी है तेरी मिका कहती है कभी हां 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 कभी न न न न कभी हां हां कभी न न न न न प्या तो ही मेरा प्या आसमा से उचा तेरी ही लगन लगी है लेकिन जुबा कहती है कभी हां हां कभी न न न न न न कभी हां हां कभी न न न न का ट्रा कीजे न तुबा में रस से खिराशग लोटनी donít मैं है वो आज कहेंगे हम दिल पे रखके हाथ सुनेंगे उस ताखिल पहली पार करेंगे हुम भी उसका इंदार करेंगे जिया प्यार मांगे जिया आसमा से उच्छा हम तो को प्यास लगी है फिरी निगा कहते है कभी हाँ हाँ कभ ना ना कभ ना ना हुम भाँ मांगेनाद怎麼 सुने B मुद्स के अज को यिल I युही जीवन बर हम साच चलेंगे हम बन कर प्यार के दीब जलेंगे जीवन के अंधेरे दूर करेंगे जुनिया में बापा का नूर भरेंगे प्यार तुही मेरा प्यार आसमा से उचा तेरी ही लगन लगी है लेकिन जुबा कहती है तभी खरना घरना ख नँटिना तैरी ह आसमा नँटिना तिल नहता है ये राथ ना ठले पुरहा जाए राहा जा ठले बढ़ने जाते हैं दिल के हासले हमें जाने का हम तु पाले चले प्यार मामे जिया पिया तु ही मेरा पिया आसमा से उचा वो को प्यास लगी है तेरी निगा कहती है अभी है हाँ अभी है हाँ अभी है हाँ अभी है वो तूफान हम लोगों की सिंदिकी में भी तूफान ले आया और हम वो गलती कर बैठे जो दो जवान दिल नादानी से तनहाई में कर बैठते हैं एक दिन मुझे पता चला कि मैं उनके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ मैं बहुत खुश हुई और फिकर मंद भी मैंने किशन को बताया वो भी बहुत खुश हुए और हम दोनों की जल्दी शादी की तारीख तैय हो गई लेकिन मेरी समखलती हुई तक्दीर ने एक बार फिर बदनसीबी की करवट ली अरे अरे वाली अरे यह आख कुछ नहीं वलेवाला है वाली यह जो मेरी और निता की सत के साथ खेल ला जाता था था जा है कुटे तेरी यह हिंबत अब मैं तुझे जिनाँ नहीं चोले हुँ कुटेष त्युक्ट तजरी जहुए पगर उसालेख भूआ हुए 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 चर्ण, चर्ण, पॉड़्फ टृमा, फॉए Eeeh! Meşmim! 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 Amine! Ayy! Aaaaaayyyy! Haaaaaayyyy! Aaayyyy! Aaayyyy! Laçmeyyy! Aaaaaaayyyy! सब कुछ हत्म हो गया पुलिस किशिन को गिरफ तार करकी ले गई मैं पथर बनी ये सब देखती रही मैंने सूचा कि इस दुनिया में अब मेरा कौन है एक जो हमदाथ है उसे भी कानून ले गया मैंने मौत को गले लगाने का फैस्ट रही मैं पानी में डूब कर अपने आपको खतम करने जा रही थी कि अचानक आपने आकर बचा लिया और और मुझे अपने साथ घर ले गए मैंने कई बार आपको अपना गुजराओ हगल बताने की कोशिश की आपने हर बार मुझसे सब कुछ भूल जाने को कहा बहुत प्यार दिया आपने मुझे इस तरह एक नई जिंदगी फिर से शुरू हो गई यही है इस अभागन की कहनी अब भी अगर तुम्हें मुझे पर विश्वास नहीं तो सिर्फ मौत ही मेरी मंसिल है सिर्फ मौत नहीं कभी कभी विधी का लिखने वाला ऐसी लिखावर लिख देता है जिसे न बुद्धी समझ पाती है और न दिमाग सोच पाता है और हम इंसानों की तक्दीर है समंदर की तूटती हुई लेरों की तरह बिखर जाती है अज़ाने में हम तुम्हें खुसुरवार समझ पिटे मगर अपनी नजरों में खुद हमें एक मुझरिम एक दूशी बन गए हमें हमें माफ करते ना हमें माफ करते हैं हमें माफ करते हैं हम तुम्हें अपनी खुशी देने आये हैं तुम्हारी जिंदगी की सबसे कीमती चीज है तुम्हारा बेटा मेरा बेटा हाँ जिसे हम आज तक अपना हो अपनी अउलाद समझते रहे लिए वो वो तुम्हारा खुन है विकी तुम्हारा बेटा है क्या अनीता ने हमें सब कुछ बता दिया है अनीता ने लेकिन मलिक विकी को इस बात का पता नहीं चलना चाहिए अगर उसे पता चल गया तो ना बेटे से नजरे मिला कर ये बाप जी सकेगा और ना बेटे को गले लगा कर वो मा जी सकेगी हम सब घुट-घुट कर मर जाएंगे मलिक आज वो समाज के सामने एक इजददर पुलिस आफिसर का बेटा है किंग का बेटा कहला कर उसे क्या मिलेगा सिर्फ बदनामी और मैं नहीं चाहता कि वो मुझ जैसे मुझरिम का बेटा कहलाए मलिक मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर भीक मांगता हूं कि मुझे वचन दो इस रास को हमेशा अपने सीने में रखोगे विकी से कभी नहीं कहोगे मुझे वचन दो मगर हम अपने सीने पर ये बोज कैसे रख सकेगे मैं जानता हूं मैं जानता हूं ये बहुत बड़ा बोज है लेकिन तुम्हें ये बोज उठाना होगा तुम्हें तुम्हें कसम है तुम्हारे बेटे विकी की मुझे वचन दो वचन दो मुझे अट्छरू दो मलीक, प्लीज प्लीज कर दो कर दो कर दो नहीं है हुआ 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 है जीता है खुशी खुश रहे मुस्कुराता है हम पर हमारी तखदीर पर मुस्कुरा रहा है बच्चे मुस्कुरा ले मगर असलियत जब तेरे कानों के परदों से टकराएगी न तो तू भी हमारी तरह अंधरों में गुम हो जाएगा सुनेगा तू हमारा बेला नहीं है क्या मारू रंजीत मलक तेरा भाप नहीं है तेरी रखों में बहने वाला खून अंचीत मलक करना ही है मारे गुसूर किसी का नहीं है न तेरा गुसूर है और न हमारा अगर तकदीर तो हम दोनों के सदाद है यह न में कि नहीं पेकी अगर किसी बेटे से उसका बाप छिन जाता है तो दुनिया उस बेटे को अनाज कहते है अगर अगर बिटे किसी बाप से उसका पेटा चलिया जाता तो दुनिया उस बाप को क्या कहेगए बोल भाजी बोल भाजी बोल भाजी जाता तु बोल भाजी जातु बॉल रंजी रंजी I'm sorry अम आल राइट, हाँ, अम आल राइट, कुछ नहीं हुआ, अनिता, अनिता, अर्दों का दिल बहुत बड़ा होता है न, हाँ, समंदर की तरह विशाल, हाँ, काश, काश उपर वाला मर्दों की बर्दाश्ट करने की सलायत दे देता, आल राइट, अलगा, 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 आल राइट, क्या बात है विश्टी? आइश्टे बो आइश्टेथ, अले बदो, डेडी गर में है नहीं है, लेकिन बात क्या है? नहीं है न, फिर क्या, आभी बताता हूँ पेटे, ये आज मेरा जनम दिन है, अंकल न आप सबको दावद दिये, आप आएंगी न, जरूर रहोंगी बेटी, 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 अब तो तेरे अंकल से मिलना ही पड़ेगा अंकल है, इनसे मिले ये हैं विकी के डादी ये उनकी माम्मी और वो विकी लबस्ते मेरा बेटा मेरा खून जी, चाहता है तुझे हमेशा मेशा के लिए गले लगा लू किक साब वुजूर कहा खो गया है आप विकी को देखकर मुझे अपना अपना बेटा याद आगा न अंकल मैं भी तो आपका बेटा ही हूँ जीते रहू पहमान करें मेरी उमर भी तुम्हे लग जाए अरे भाई जनम दिन पिंकी का है हम इसे आशिरवाद बधाईया देंगे या ऐसी बात उम्हे लग रहेंगे हाँ अरे नहीं मलक साब आइए ना आइए चलिए चलो बटे हाँ हाँ अपे बर्डे तू यू हाँ अपे बर्डे तू यू हाँ अपी बर्डे तू यू इस खुशी के माके पर आज का बेस्ट आइटम पेश किया जाएगा अब वो आइटम है मेरे प्यारे प्यारे अंकल के खुबसुरत मुह से एक खुबसुरत गीत भाई मैं गाऊंगा जरूर लेकिन मेरी एक शर्त है मेरे साथ साथ आप चावन को भी गाना पड़ेगा हाँ हाँ क्यो नहीं अरे भाई हम पुलिसा हाँ हर चीज पास आती हुई हर चीज पास आती हुई दूर हुई लगी सिंदगी से जब ले अजली लगी अजली लगी जिसे जिन्दगी कहते हैं एक राज है वो गहरा मत जड़ के साथ सावन दर्या के साथ सहरा कभी दोस्ती लगी तो कभी दोस्ती लगी तो कभी दुश्मनी लगी सिन्दगी सही जब ने अजन भी लगी दिल दिल के पीछ लाखों परदे पड़े हुए हैं खामोश साहिलों पर उपा खड़े हुए हैं ओटों के हसे आदमे के बेबसी लगी जिन्दगी से जब में अजन भी लगी नारी के जिन्दगी तो मजबूरे एक नदी है पैदा हुई कहां पर जाकर तहां मिली है सच बात सुनके सबको सच बात सुनके सबको अक्सर बुरी लगी सुन्दगी से जब मिले अजन भी लगी इस जिन्दगी के सिलसले कितने अजीब है जो भे नजर से दो रहो चांके करीब है इस जिन्दगी के सिलसले कितने अजीब है जो थे नजर से दूर बा जाके करीब है हमको तो जिन्दगी हो हमको तो जिन्दगी खुशी के रागने लगी जिन्दगी से जब मिले अजन भी लगी हर चीज पांसे आती हुई हर चीज पांसे आती हुई जूर ही लगी जिन्दगी से जब मिले अजन भी लगी क्या कह रहे हो तुम मैं सच कह रहा हूं नागराज किंग और मली का ब्रिष्टधार बनने वाले हैं वह आज हमने दो अच्छी खबरे सुनी हैं एक हमारी बेटे प्रेम की रिहाई और दूसरी मलीक और किंग की रिष्टेदारी अब हम ऐसी चाल चलेंगे कि वो दोनों जिन्दगी भर याद रखेंगे इस नागराज को क्योंकि नाग का डसा बच सकता है लेकिन नागराज का नहीं हुआ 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 स्थर्डें पर पन्दोट रिर्णों औरौंज। नाग राज जब नाम याद है तो वो थपड़ भी याद होगा डी सीपी मलेक जो तुमने मारा था मेरे गाल पर और छप गया था मेरे दिल पर इस तरह हमारा रास्ता रोकने का मतलब जानता है तू मतलब नहीं अंजाम पूछो अंजाम कुछ लोग रास्ते के काटे निकाल कर फेंग देते हैं लेकिन हम उन में से हैं जो काटों के साथ साथ पेड़ भी उखाड कर फेंग देते हैं तू कानून का दरख्त क्या उखाड़ेगा नाग राज तू तो उसकी डाल का एक पत्ता भी नहीं तोड़ सकता हम तुझे उस रोज भी भारी पड़े थे और आज इस वक्त भी भारी ही पड़ेंगे आज तुम कुछ नहीं कर पाओगे DCP मलीक क्योंकि आज 14 अगस्ट का दिन तुम्हारी मौत का दिन है और जानते हो ये दिन हमने क्यों चुना है क्योंकि कल 15 अगस्ट को तुम्हें वीरता का गोल्ड मेडल मिलने वाला है लेकिन आज हम तुम्हें मौत का मेडल पहनाएंगे तो उन कुत्तों में से है नागराज जो सिर्फ भाग सकते हैं काट नहीं सकते और रही बात मौत की तो वो वक्त बताएगा हुआएएए़ झाल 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 झाल